नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से एक नई डिजाइन लेकिना जरू हूं और इस डिजाइन में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा जो ताना होता है वो स्टार्टिंग से कैसे तानते हैं वो चीज मैं आपको बताने हो ला कि सुरूर से हमारी चारपाई बनाते है गुंडि वाली इसमें starting से कैसे मिनाई जाते हैं कि बहुत से दोस्तों kominne Ob checked fonction से बताए history CI तो वही जारों ऑम को बताने जारहें the przedstaw çारपाई ज्रूल में छोटी है लेकिन 4 पर 사टी से वह्रक नहीं पड़ेगा आपको मैं चीज है कि आपको स्टार्टिंग पता होना चाहिए कि कैसे होती है तो वह सबी चीज में आपको बताने वाला हूं तो शुरू करने से पहले दोस्ता आपस रिकृष्ट है कि यह आप हमारे चेनल पर पहली बार आये हैं तो red color के search comment पे click कीजिए और bell button दबाईए और bell button दबाने बाद all का आएगा तो all bell button दबादीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँगा आपके पास notification हो जाएगा और वो सबसे पहले पहुंच जाएगे तो आप देख पाएंगे तो चलते हैं दोस्तों आज कुछ नया सीख लेते हैं तो देखें चार पाई ये मैंने माई गोथली है इसके बारे में ये आपको देखना है तो मैंने एक particular वीडियो बनाया है तो वो आप हमारे चैनल के playlist में देख सकते हैं या फिर मैं इस वीडियो के description में आपको link डाल दूँगा वहां से आप देख सकेंग और बीचे मैंने ये रस्सी बाहन दिया ताकि सपोर्टीट के लिए ये न जाया आगे और ये आपको down ने डवाल लूँगा तो एक आथ आपको उत्तवशी सापचा आपको ये यहां से नेप लेना है तो देखो रस्सी मैंने लिए है इसको यहां से मैंने बाहन दिया थोड़ा इस प्रकार्शे करके ये ये मैंने बाहन दिया है और इसको क्या करना आपको यहें इसके अंदर्विलेंगे यहां से लेंगे इसी माई हैं माईं चीलेंगे आप थोड़ा इस M斤क और फसाएंगे यहां पर को दोस्तों फाको हे द्यादा Caitlin आपको आपको कि माईं में हम फसा लेंगे और फसाने के बाद में इसमें एक किल्ड डाल देंगे इस प्रकार्शे और यहां थोड़ा नुर्मल खेचेंगे इसको बस और यहां ले जाएंगे इस प्रकार्शे दूसरी तरब और इसमें क्या करेंगा इसके निच्छे से लेंगे यहां से लेंगे और यह यहां पर डाल देंगे इस प्रकार से यही चीज आपको में चीज है कैसे लेना है वो फिर से देख लिजी आप कि यहां में ने यह माई के अंदर से यह रसी ली है देखो इस प्रकार से और इसमें यहां जोंट किया है और इस प्रगार्श आपको रखना है और यहां से इसके नीचे से लेना है और फिर यहां ले जाना है फिर इसके नीचे से लेना है और इसके अंदर से लेना है दोस्ता आपको यहां से अंदर से लेना है और फिर यह किलिए आपको डाल देना है ज्यादा टाइट रसी नहीं नोर्मल रशी रखी बस और यह डाल देना फिर आपको वापस इस प्रगार्शे करना है फिर यहां लेकर आणा है यह इस प्रगार्शे और यह आप नीचे से लेंगे यहां से लेंगे और इसमें क्या करेंगे दोस्तों इसको दीरसी निकालेंगे निकालने के बाद में ये गुंडी डालेंगे आप दीरसी निकाल के इसमें ये जो हमें जोन था इसमें ही डाल देंगे तो ये रसी कई बार होता है कि इस रूमें थोड़ा दिक्कत करती है बाद में सही हो जाएगा वारा इसको वापस ज्यादा है रसी उसका वापस खैस लीजिए तो इस प्रगाश के यह रसी आप डालेंगे और यह वापस हम ले लेते हैं कि दोस्तों इनको सभी को थोड़ा सैट करना होगा सुरू इस स्टार्टिंग बस वापस इसी तरफ जाएंगे हम इस तरफ क्या करेंगे हम इसके अंदर से लेंगे जो रसी डाले थी इसके अंदर से लेंगे हम यहां से लेंगे और इसमें थोड़ा सक दीरे सी निकालेंगे इसको पकड़के रखना एक आज से और यहां निकाल देंगे और वापस इस प्रकारशे श्टार्टिंग करना जी इन देखो इस प्रकारशी त ये दीरे क्या हैं यहां दावनी भी बहणना है तो चलते हमें इसाथ साथ हम 모습 ये दावनी भी ले ले लेत हैं तो दावनी के भी यहां से लेंगे अंदर से यह हम ले लेंगे दोस्तों हमें क्योंकि बाद में हमारी दावनी यह रसी टाइट नहीं होगी यह हमारी बराबर नहीं आगी इसलिए हम यहां भी दावनी भी लेते रहेंगे इस प्रकार्षे यह ले लेंगे हम तो हर चार रसी बाद में मैं दाण डालूँगा इसमें तो यह हो गया हमारा और फिर नॉर्मल वापस से यह निकालेंगे और यह रसी देखो इस प्रकार्षे उसके अंदर से निकालेंगे और फिर आप आगे डाल पाएँगे यह सिंगल गुंडी की मैं आपको बतानी जारें दोस्तों और मैंने डबल गुंडी की बताएए चार पाई कैसे बनाए जाती है वह मैंने बताईए यह वापस से यहां से यह फिर से हम लगा लगे माई हम यह दावनी एक-एक डालती रहेंगे हम यहां से इसके साथ-साथ में सपोर्ट इट गए हमारी रहेगी है इस प्रकार्च हम दावनी यहां पर रस्टी को थोड़ा भान देता हूं है जब जुरूद पढ़ेगे तो और रस्टी हम निकाल लेंगे यह आप चाहें तो दोस्तों इसमें नॉर्मल आप यह दावनी भी डाल सकते हैं इस प्रकार्च हल्गा टाइट मत रखी ज़्यादा इस प्रकार्च दीरे दीरे आप नॉर्मल डाल लीजे बस इसी प्रकार्च तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी पर बस थोड़ा ध्यान रखना है कि चार रस्षी बात में ही है ये दावनी मैं नोर्मल एक बाद डाल देता हूँ आपको या आप साथ के साथ भी डाल सकते हैं वह आपके उपर है दोस्तों कि किस प्रकाश्य डालना है कि साथ के साथ में डालना है या नॉर्मल पहले आप डाल देंगे तो वह आप कर सकते हैं यह सभी चीज भी चलते हम एक बार आपको डाली देता हूँ ज्यादा टाइट नहीं रखना है इसको नॉर्मल रशियो को रखना है बस इस प्रकाशे हम नॉर्मल रख देंगे और यहां यह डाल देंगे इस प्रकाशे रहेगी दोस्तों और यह रस्या में यह भी हां पुड़ा अटा लगा देंगे ताकि कोई दिक्कत ना आए अब चलते हैं इस तरफ हम डालने किस प्रकाशे डालेंगे वह देख लिए आप इसके अंदर्शे देंगे हैं यह बात का विश्या स्क्राब को देंद रखने हैं क्योंकि घुंड़ी में दो ही रस्य रहनी चाहिए दोस्तों तो दो रस्या हमारी आलगडी हैं तो एक घुंड़ी में दो रस्या हैं क्योंकि मैं दो जोड़ा यह आपको बताता हूं तो दो ही रश्य आपको रहनी चीए इस प्रकारश ही रहेंगे तो यह थाना हम थानेंगे इस प्रकारश मों यह चोटी हो खाट या बड़ी हो थाना एक ही डिजाइन शे तना जाता है शिरफ माईगी आप double माईगी कर सकते हो single माईग कर सकते हो वो आपके उपर दोस्तो यदि double माईगी आपको बनाना है तो उसके बारे में मैंने particular वीडियो बनाए कि double माईगी कैसे बनाई जाती है और single माईगी भी हम आपको दिखाये है वो सभी चीज भी आप हमारे चैनल पर देख सकते है और यदि आपको नाम लिखना है चारपाई में नाम कैसे लिखा जाता है हिंदी और इंग्लिस में और mobile से नंबर तो उसके बारे में भी particular मैंने वीडियो बनाए है दोस्तो वो भी आप देख सकते है कि A से लेकर Z तक सभी अक्सर में ने बताए है हिंदी में भी और इंग्लिस में भी दोस्तो हिंदी में मैंने नाम लिखकर दिखाये चारपाई में और इंग्लिस में भी दिखाये और mobile से नंबर भी दिखाये दोस्तो तो मुवाइस नंबर तो मैंने दो-दो डिजाइन से दिखाए हैं ताकि आप आसनी से जो भी डिजाइन आपको अच्छे लगे वो नंबर आप डाल सकते हैं और रही बाद दोस्तों फूलों की मैंने हर चारपाई में नई नई डिजाइन से बताई हैं हर बाद तो आज फिर आपको बहुत से दोस्त बोल रहे हैं कि हमें सुरूसे बताई हैं तो वही सुरूसे मैं आपको बतानी जा रहे हैं इसलिए मैंने ताना यह ताना है चारफाई में स्टार्टिंग से किस प्राश्य ताना तान थे वह इंग आपको दिखा रहे हैं कि उसके साथ साथ दूस्ते एक बात और बता देता हूं कि यदि आपको आथी गोड़ा उनुठ देखना है तो वह भी आप हमारे चारफाई जो चैनल है रवी आदव तो उसमें जाकर आप देख सकते हैं और डिस्क्रसिन हमारा चैनल का लिंक मिल जाएगा वह आप आसानी से YouTube पुर्ण सर्च कर सकते हैं और आप हमारा एड्रेस भी दिया रहता है वीडियो की नीचे आप कॉंटेट भी कर सकते हैं दोस्तों तो आप हमारे नंबर पर भी कॉंटेट कर सकते हैं वह भी आपको वीडियो की दिस्क्रसिन में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से आप दे कि जो हमारा वीडियो के एंटर लाइन चलती है नीचे वहां मेरा एड्रस लिखा रहता है उस एड्रस से आप कॉंटेट कर सकते हैं दोस्तों कि इस परकार से दीरी दीरी यह सभी चीज बनाई आप इसी परकार आप चलते रहेंगे तो यह लैर हमारी बंती आएगी नजर रहें इस आप देख पारें यह लैर है यह चलती आई नजर आएगी और हर मेने यह 480 बाद में दोस्तों है ढोने जाना साथ कि और दावनी डालनता डाली जाती यह मैं सिंपल आपको दावनी डालर बता रहा हूं उससे पहले मैंने अलग डिजाइन की दावनी मैंने बनाई थी तो वो भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं अराम से आपको मिल जाएंगे वीडियो प्ले लिश्ट में देख सकते हैं या फिर आप सर्च कर सकते हैं योटोप पे तो भी आपको मिल जाएंगे सभी चीज और दूसरी बात यह है कि दोस्तों मैंने बोतल में भी चार पाई आपको डाल कर दिखाए है वह एक कला है दोस्तों और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आपको यह समझ भी नहीं आता तो आप कॉन्टेट करके मेरे से पूछ सकते हैं लेकिन यह उल्टा सीधा कम आने की कोशिस करता हूं पिर भी यह आपको एक डिजाइन नहीं समझवाति है कोई बात नहीं है हर परकार की डिजाइन्स आपको मिलेंगे हमारे चिंबल पर बहुत चीज़ेंस मैंने बनाई हैं तो दोस्तों आप सीख सकते हैं बहुत ही आसानी से कि एक एक रस्ची के बा बता हूं दोस्तों आपको मैं तो उन्से पुने रिक्वेस्ट है कि ऐसा काम नहीं करें तो देखें आगे यह सभी डिजाइन्स इसी परकार बनाती रहे हैं आप पुर्य हमारी चलती रहे हैं कई दोस्तों बता रहा थे कि आप एकदम बनती भी दिखाई तो आज मैं वही आपको दिखा रहा हूं कि किस प्रकार्श आप यह ताना तानेंगे वही मैं आपको दिखा रहा हैं दोस्तों तो दीरे-दीरे आप यह ताना तानेंगे देखें अराम से लहर आपकी बनती भी नजर आ जाएंगे इसे प्रकार से आप अराम से बन निए पूरी डिजाइन से आपके सामने बन जाएगी लहर की वी चार पाई मैंने बना कर बताई है और एक बात और बताने बुल गया दोस्तों है यदि नोकडिया चकडिया खाट आपको चो पल खाट भी देखेंगे और डिजाइन भी ऐसी अलग अलग नई डिजाइन उसमें भी दोस्तों मैं उतारता हूं जो फूलों की डिजाइन होती है वो उसमें भी मैंने दिखाए है उसके बारे में भी कई वीडियो बनाई मनी नोकडिया चकडिया खाट में तो वो भी प отвilles टोस्तो वह भी छेक लिट नाउन है तो बहुत आए अच्छा रहेगा क्योंकि महला बात है दोस्तों डिजायन शीखण, होगे लोगत हो जाए गई हो सकता है कि आपके पास बड़ी चार पाई थोड़ा टाइम लगे वह एक अलग बात है दोस्तों लेकिन ताना आपको इसी प्रकार्शे आपको तानना है उसमें कोई भी इंटरफेर नहीं करना है यह आपको ध्यान रखेंगे और मैंने जो बताए था दावनी उस की करा से में ढालते जा रहा हूं हर चाहां रषी बाध में इस प्रकार्शी आपको दाल सकते हैं सिंगल लुक्त बातार है धेन जाट होने से चार में एक डाल दूंगे शिए सबकाशे आपको डाल देंगे तो इस प्रकार्शी आपको यह ध्यान रखने बस पूरी चारभए में इसे प्रकार्शे तन तनते रहेंगे और यह दूसरा स्थी माल यह हमारी आजाएगी यह सभी बराबर आपको यह करते रहें नहीं वोई सभी षी पूरे में लहर आ जाएगे और बहुत सी दोस्त्त पूछने दे करें व Carne करना आपश्मीं व भी दोस्तों के अनटें में कैसे हैं रही करना पस में और स्थी किस प्रकार्शें आपको मैस करना है कि जितने ही आपके चार पाइम होगा से दोस्तों लंबी उतना ताना तान लिजे को ज़रूडरी नहीं कि आपको पचास रशी ताने है सो रशी कि जितनी आपके चार पाम आति reg competent है उतनी तो यह दोस्ती इसी प्रगाश आपको । faco । देखो पूरा यह थाना तन गया हमारा है? हराद नहीं है हमारी यह भी तोड़ी आपको लास्ट में इनको सइउ शेट कर ले निन करेंगे एक्दम कमबत्ती खेंग के इसको बराबर कर देने दोस्तोओ dark परकश आपको तना टान लेना और दावनिंशेट कर में इसके बाद ऒächlich आपको क्या行 कि मुझा दोसरे लोसे वह में आपको बतानी जा रहा हूं है कि यह गुंडी यह हमारी है यह बाहन देंगे क्योंकि बाद में हमें यह लाष्ट में कम आएगए तो इसल Kerryय है यह पिर आप इसको बाहन दे यह ले कर आपको बाहन देना है तो यह हमारी रसी बहाँ जाएगी पर अन्हेसे रसी आप काथ दीचे या फिर आप जितने आपके चारे पर रसी आते हैं उतनी आप डाल लीजिए दोस्तों यह नीए कि आपको निशीती डालनी है और आगे कासे करते हैं तो यह इस तरफ से वह मैं आपको पार्टू में बता पाँगा कि किस प्राश्य आपको इस्टार्टिंग करना है तो आशा करता हूं कि दोस्तों यह मेरी वीडियो आपको पसंदा ही होगी यदि वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राब करना है भू और तो आपको अच्छे लाइक भीडियो आपको इस दिस दोड़ागा तो आपको यह एको इस बाहाँ प्राटू में तो आपको प्राटू आपको अच्छे तो